हेलो दोस्तों N T P C C B T one का रिजल्ट तो जारी हो चुका और बहुत से कैंडिडेट अब C B T two exam के इंतज़ार में हैं कि N T P C C B T two exam चौदह फरवरी से शुरू हो पाएंगे या नहीं। और बहुत से कैंडिडेट revised result के इंतज़ार में क्या N T P C C B T one का revised result आएगा या नहीं। तो N T P C C B T two exam चौदह फरवरी से शुरू हो पाएंगे या नहीं, इसके रिलेटेड दो आरआरबी के चेयरमैन का ऑफिशियल जवाब आया है, जिसे मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। आरआरबी के ऑफिशियल जवाब के अनुसार ही देखने वाले हैं कि सीबीटी टू एग्जाम चौदह फरवरी से शुरू हो पाएंगे या नहीं। उसके बाद revised result के बारे में बात करने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि N T P C C B T two exam आपका टीसीएस ही कंडक्ट करवाने वाली है और एसएससी एग्जाम भी टीसीएस ही कंडक्ट करवाती है। तो सीबीटी टू एग्जाम से पहले एसएससी का एक बड़ा एग्जाम होने वाला है। सीबीटी टू एग्जाम से पहले एसएससी का फेज नाइन का एग्जाम लिया जाएगा, जिनका एग्जाम दो फरवरी से लेकर दस फरवरी तक लिए जाएंगे। अगर एसएससी के इस फेज नाइन एग्जाम को पूरी तरीके से पोस्टपोन कर दिया जाता है तो आपके N T P C C B T two exam को भी पोस्टपोन कर दिया जाएगा। अगर फेज नाइन एग्जाम दिए गए तय समय पर लिए जाते हैं तो N T P C C B T two exam भी आपके तय समय पर ही लिए जाएंगे। हालांकि फेज नाइन एग्जाम जो कि दो फरवरी से लेकर दस फरवरी तक होने वाले हैं, इनके एग्जाम सेंटर उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और पंजाब में जो भी एग्जाम सेंटर है, इलेक्शन के कारण वहां के एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। तीन स्टेट में जिस भी कैंडिडेट का एग्जाम सेंटर था उनका एग्जाम पोस्टपोन कर दिया गया है इलेक्शन के कारण, लेकिन कोविड के कारण अभी एग्जाम पोस्टपोन नहीं किया गया है और अदर स्टेट में इनके एग्जाम तय समय पर लिए जाएंगे। हो सकता है कि सीबीटी टू एग्जाम भी आपका जिस स्टेट में इलेक्शन है वहां पोस्टपोन किया जा सकता है और इसी प्रकार अदर स्टेट जिस स्टेट में इलेक्शन नहीं है वहां एग्जाम कराए जा सकते हैं। और सीबीटी टू एग्जाम के बारे में आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन का कहना था कि कल देख सकते हैं कि न्यूज़पेपर में दिया गया था कि आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन आर ए जमाली ने बताया कि एनटीपीसी द्वितीय चरण की परीक्षा के लिए तैयारी चल रही है। चौदह से अट्ठारह फरवरी के बीच परीक्षा कराने के लिए इंतजाम किए जा रहे हैं। अगर सब कुछ सही रहा तो परीक्षा निर्धारित तिथि पर ही होगी। और उसके बाद आप लोगों ने आरआरबी मुजफ्फरपुर के चेयरमैन का बयान भी सुन लिया होगा। दोनों का यही कहना है कि अगर स्थिति ठीक रही तो तय समय यानी कि चौदह से अट्ठारह फरवरी तक N T P C C B T two exam करा लिए जाएंगे। तो देखिए, चेयरमैन भी अभी कंफर्म नहीं है कि सीबीटी टू एग्जाम आपका चौदह से अट्ठारह फरवरी के बीच हो पाएंगे या नहीं। तो जब तक आरआरबी की ओर से कोई और official notice CBT two exam के रिलेटेड नहीं आ जाती, तब तक आप लोग चौदह से अट्ठारह फरवरी को मानकर ही अपनी तैयारी करें। अब बात करते हैं N T P C C B T one revise result की। तो मैंने कल भी कहा था कि सभी टीचर अगर इस पर जल्द से जल्द फैसला नहीं लेते हैं तो सी बी टी वन का रिवाइज रिजल्ट आना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि सी बी टी टू exam अब नज़दीक आते जा रहा है। अगर सी बी टी टू का एडमिट कार्ड जारी कर दिया तो सी बी टी वन का रिवाइज रिजल्ट आना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए सभी टीचर से रिक्वेस्ट है कि इस पर जल्द से जल्द फैसला लिया जाए। और रेलवे भी पूरा दबाव में रोज़ ना रोज़ किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक बार क्लारिफिकेशन दे ही देती है। तो रेलवे भी दबाव में अगर सभी टीचर के द्वारा इस पर जल्द से जल्द फैसला लिया जाता है तो रिवाइज रिजल्ट जरूर आएगा। अगर लेट किया जाता है तो रिवाइज रिजल्ट आने में बहुत ही मुश्किल होगी। तो एनटीपीसी भर्ती के लेटेस्ट जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।